नमस्कार मैं हूँ आमी सिंग्नेगी, आइडियाफोनीजबरा आपका स्वाज़त है देरादून के अंदर जिस तरीके से उमस्त चल रही थी और गर्मी थी उसको देखते हुए भगवान ने कहा कि हम आपको ठंड का एसार्स कराएंगे इसलिए उसमें बारिस का प्रागान कर दिया और बारिस कर दिया इस समय मैं हूँ सर्वे और इंडिया के सामने सर्वे चौपर जहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से बारिस का जो है बारिस हो रही है लगातार बारिस होने की समवान अब बने हुई है वैसे तो आपको मालूम ही है कि उत्राखंट में लगातार भुस्करन की सूजनाय उपलब्द हो रही है कहीं लोग का घर उजड़ गया है, कहीं लोग लापता है, कहीं लोगों का इसमें भांच हो चुका है और लेकिन आसपास की जो इलाके हैं, धेरदुन के, वहाँ पर भी हुस्करन की और लेंच राइजिंग की घबरे चल रही है चोड़ी-चोड़ी के नदियों में हो या धर हो, कहीं मुक्सान की सूजनाय मिल रही है लेकिन जिस तरीके से बारिस अब स्टार्ट हो गई है, लगवग 15 मिनट से स्टार्ट हुई भी बारिस है और बारिस तेज है, कब रुखेगी, जो गर्मी थी, जो गर्मी का थोड़ा सा ऐसास कम हुआ है और लगता है कि अब जो है कि थोड़ा सा मौसम बदल जाएगा क्योंकि मौसम भागने लगातार मौसम बदलने की सूचनाए पुबलब कराई हैं और अलड किया है कि आप लोग जो है इस दिन ठाट सुरक्षिय सतानों पर रहें जिस से कि आपको को परिसानी का सामना ना करना पड़े तो मैं हूँ अब दौरकष्टूर पर आगया हूँ और दौरकष्टूर से आप देख सकते हैं कि कि इस बार कितनी बारिश है बारिश ऐसे हो रही है कि बहुते बारिश है वैसी गांत है, तो पूरे देरादून के अंदर इस समय broken जहां तक मुझे सुचना मिली है पूरे देरादून और आपका हाईवे पर, घ्रज़ने लिकर और वह जाए ड्विय वाला और सभीनी कैम कंग हो हुई हुई है और कहीं कहीं कम क्या हो रही है तो इसको लेकर हम आए हैं आपके साथ, आपके सामने, एक बाद फिर हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें, शेयर करें, और प्यार दे रहें आपके, नमस्टाइब